कहता भैया हमने आय दुगनी करी है किसानों की।
तो वो वो तो अपनी अपनी कहें, दूसरे कहाँ सुने मोदी जी।
अब की बार तो वो कह रहे हैं कि भैया पिछली बार से ज्यादा लेकर आएंगे।
मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं ना, एसी कमरों में बैठ बैठ के, तो देखें जनता देख रही है कि इन्होंने क्या जनता को दिया है।
माननी माननी पड़ेगी।
कानून माननी पड़ेगी।
या चुनाव में रिजल्ट देख लीजिए, फिर आयो तीन साल पीछे जब देख लूं, जब सापड़ा है जाएगा दिल्ली ते और यूपी ते दोनों ते। हमें मन की ले ना,
बीच बीच में आते तो है टीवी पे, वो भी किसानों से बात करते हैं, कहते हैं किसानों से।
उनके अलग किसान है, पार्टी के अलग बने हुए हैं, उन्हें किसान बना दें। वो सब अरबपति और खरबपति हैं, वो कोई किसान ना है।
बड़ा नागिन डांस होता था, पेट्रोल पे डीजल पे दाम बढ़ते थे, तो ये रामराज है क्या? इसी को रामराज कहते हैं? या ये रामराज है कि राम के नाम पे भी लूट हो रही है? दो करोड़ की जमीन अठारह करोड़ में ली जा रही है।
अजी गांव में ना घुसन देंगे हम तो। अरे जब कुछ करे ना तो क्या घुसन दें।
पिछली बार भी तो आप ही नहीं बनाया था।
तो बनायो, अब देख लिए ना पांच साल, अब तू आगे जा।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। आप पीछे की एक बार तस्वीर देख रहे होंगे कि रात का वक्त है और इस वक्त हम जेवर विधानसभा में मौजूद हैं। आप सोच रहे होंगे रात के वक्त क्या कर रहे हैं। दरअसल गांव में सर्वे कर रहे हैं और सर्वे करते करते रात का वक्त हो गया, चूँकि सभी लोग खेत में थे और खेत में से आने के बाद मैं यहाँ पर इंतज़ार कर रहा था, कुछ लोगों से यहाँ बातचीत हुई तो सभी लोग जो है काम करते करते देर हो गए, काफ़ी इंतज़ार करवाया।
जी इंतजार किया, <laughs> कोई बात नहीं।
हाँ यार, आप ये बताइए कि 403 विधानसभा कवरेज के लिए निकले हैं, आप अपने विधानसभा का हाल बताइए कि क्या हुआ साढ़े चार सालों में।
लेकिन देखिए, हमारे विधानसभा में तो किसानों को जितना बेहतर तरीके से ये भाजपा लूट सकती थी वो काम भाजपा ने किया। पर्टिकुलरली मैं अपनी जेवर विधानसभा के लिए मैं कह रहा हूँ, जिस प्रकार किसानों को लूटा गया, जिस प्रकार एयरपोर्ट के नाम पर किसानों से दो गुने सर्किल रेट पे जो है ज़मीन ली गई है, जबकि ग्रामीण क्षेत्र है उनसे चार गुना रेट पे ज़मीन ली जानी चाहिए थी। कानून बना, कानून को भी इन्होंने धता पढ़ा दिया गया और कानून का भी उल्लंघन इन लोगों ने किया अपनी तरीके से। इन्होंने कानून को तोड़ मरोड़ कर और किसानों के साथ धोखा किया।
अच्छा, वो तो कह रहे हैं, उत्तर प्रदेश में कह रहे हैं कानून व्यवस्था हम लेकर आए हैं, आप कह रहे हैं तोड़ मरोड़ दिया सब।
इनके लिए सारी कानून व्यवस्थाएं, अगर इनके लिए कोई कुछ बोलेगा तो देशद्रोह का केस लगेगा। इनके मंत्री अगर रेप करेंगे तो वो जो है एंजॉय करेंगे, ये इनकी कानून व्यवस्था है। और दूसरी चीज़ बता दूं, देखिए इनका अन्याय, अभी अयोध्या में सबने देखा कि दो करोड़ की ज़मीन कैसे अठारह करोड़ की हुई। अयोध्या में अभी ये लोग ज़मीन ले रहे हैं, वो ज़मीन किसानों से चार गुना रेट पर ले रहे हैं। तो ये जिस तरह से ये हमारे जेवर की इन्होंने ज़मीन ली है, वो इन्होंने दो गुना रेट पर ली है। जेवर क्षेत्र को, ग्रामीण क्षेत्र को पहले इन्होंने घोषित कर दिया शहरी क्षेत्र, ताकि चार गुना मुआवजा ना देना पड़े। इतने से ही इनका पेट नहीं भरा। इसके बावजूद इन्होंने दूसरा एक काम और किया, दो हज़ार पंद्रह से आज तक सर्किल रेट नहीं बढ़ाए, ताकि सर्किल रेट अगर बढ़ेंगे,
जब इतना इतना सब कुछ नहीं हुआ फिर उत्तर प्रदेश में योगी सरकार दावा कर रहा है भैया 300 के पार फिर से, अमित शाह कहना 300 के पार फिर से।
देखो ये भगवान नहीं है, ये 300 के पार इन्होंने ये भी कहा था, बंगाल में भी इन्होंने यही कहा था कि 300 के पार, वहाँ क्या हुआ सबने असर देखा। जनता तो जाग रही है ना, देख रही है इनके तो झूठ कब तक चलेगा। इन्होंने जितना झूठ बोला जनता के साथ में वो जनता समझ रही है अब इस बात को।
हाँ, तो बंगाल वाला हाल फिर से होगा।
फिर से होगा और ये यूपी में इतना बुरा हाल होगा इनका कि ये ढूंढने से नहीं मिलेंगे ये लोग।
अच्छा।
जी, इस तरह से जो है जिन्होंने जिस तरह से इन्होंने लूट मचा रखी है आम जनमानस के साथ में,
अच्छा, आप कह रहे हैं लूट मचा रखी है, वो कह रहे हैं कि भैया हम राम राज का दावा था, साढ़े चार साल का आपको राम राज कैसा लगा?
इसमें कैसा रामराज है। आप उस समय के देख लीजिए इनके शासन से पहले के, और अब के देख लीजिए, आए दिन रेप की घटनाएं घट रही हैं। कल भी जो है एक गैंग रेप हुआ है, कितना दरिंदगी हुई है आगरा में, देखिए आप। ऐसा कौन सा दिन जा रहा है, हर तीन मिनट में एक रेप हो रहा है उत्तर प्रदेश में। ये रामराज है क्या? इसी को रामराज कहते हैं? या ये रामराज है कि राम के नाम पे भी लूट हो रही है, दो करोड़ की जमीन अठारह करोड़ में ली जा रही है, दुनिया भर का चंदा इकट्ठा किया जा रहा है, कोई हिसाब देने बैठा है उसका? कुछ नहीं देना है इनको, सिर्फ राम का नाम इस्तेमाल करना है, इसके अलावा इन्होंने कुछ नहीं करना है। इनको सिर्फ वोट चाहिए राम के नाम पे।
अच्छा, इस बार मुद्दा चलेगा, राम मंदिर का मुद्दा चलेगा?
बिल्कुल नहीं चलेगा। हर घर में राम का मंदिर है, कोई नहीं जानता इस चीज़ को कि भाई ये लोग क्या कर रहे हैं। इन्होंने सिर्फ अपने स्याह को सफ़ेद करने के लिए इन्होंने ये मुद्दा उठाया, सिर्फ सत्ता की वापसी में सत्ता प्राप्त करने के लिए इन लोगों ने राम का नाम इस्तेमाल किया।
ठीक है, आपको आपको क्या लगता है कि साढ़े चार सालों का काम आपको कैसे लगे उत्तर प्रदेश में?
उत्तर प्रदेश में ये जो साढ़े चार साल के काम है, सिवा झूठ के अलावा और कुछ नहीं हुआ है। रामराज लाएंगे, रामराज जो ये लाए हैं ना, इनको रामराज ही लेके बैठेगा। राम नाम में ये झूठ बोलते हैं, गौ गौकसी पे रोक लगा रहे हैं, ये गौ माता इन्हें लेके बैठेगी। जितना गौ माता जो है दुख पा रही है इस समय, और राम नाम में ये झूठ बोले हैं, ये ही इनको लेके बैठेगी।
हाँ। अच्छा, ये वो कह रहे कि भैया ये प्रशासन व्यवस्था पर सवाल उठा रहे थे कि भैया प्रशासन व्यवस्था सही नहीं है, रेप हो रहे हैं, और ये प्रशासन व्यवस्था को लेकर कहते हैं कि भैया हमारे तो सारी व्यवस्था दुरुस्त है।
नहीं, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। लूट, भ्रष्टाचार और चरम सीमा पे है बिल्कुल।
तो क्या मुद्दा क्या होने वाला है 2022 का मुद्दा क्या होने वाला है?
देखो, युवाओं में मुद्दा तो आएगा शिक्षा का, बेरोजगार का।
हाँ।
शिक्षा बिल्कुल चौपट कर दी, बेरोजगार इन्होंने कुछ दिया ही नहीं है, तो ये मुद्दा आएंगे आगे। अब दिए हों तो बात अलग की है कि किसको दिए, किसी को दिया है इन्होंने?
यु, युवाओं का मुद्दा भी हावी होगा।
बिल्कुल से होगा। युवाओं के लिए शिक्षा नहीं है, शिक्षा के नाम पर लूट देखिए, जिस तरह से इन्होंने विश्वविद्यालयों की फीस को बढ़ाया, जिस प्रकार से इन्होंने शिक्षा का सत्यानाश किया, तो आधे से ज़्यादा लोग तो अब अंगूठा छाप रह जाएंगे। इसके अलावा इन्होंने जो रोजगार की जहाँ तक बात की, तो रोजगार देना नहीं, इन्होंने करोड़ों रोजगार छीन लिए।
इतना विरोध काहे है? आप आ, आपने भी तो सपोर्ट किया होगा सरकार को।
देखिए, सपोर्ट करने वाले ही आज विरोध कर रहे हैं।
अभी बता अभी बता रहे थे कि आप भी तो बीजेपी से शायद बीजेपी से थे।
देखिए, नहीं, मैं बीजेपी से, इनके लिए तो अगर कोई सच्चाई कहेगा तो ये उसके ऊपर मुकदमे दायर करेंगे। मेरे ऊपर भी इन्होंने मुकदमा दायर किया है, ठीक है ना, सरकार की छवि खराब करने का। अरे भाई, तुम्हारी छवि है कहाँ? तुम लोगों ने तो ऑलरेडी इतना अत्याचार फैलाया हुआ है जिसकी कोई सीमा नहीं है। जिस प्रकार से तुमने लोगों के बिजली के बिल बढ़ा दिए।
तो इतना विरोध करेंगे तो भैया बोलेंगे कि भैया ये विरोध करना तो इनका काम ही हो जाता है, कुछ भी करो तो विरोध कर देते हैं।
देखिए, भाजपा अपने गरेबान में झांक कर देखे, वो भी एक दिन विरोधी कर रही थी ना जिस समय जिस समय वो सत्ता में नहीं थे तो वो भी यही काम कर रहे थे। बड़ा नागिन डांस होता था, पेट्रोल पे डीजल पे दाम बढ़ते थे। तो आज भी पच्चीस रुपया बढ़ाया है ना इन्होंने उस पर। आज आप देखिए कि गैस का सिलेंडर कहाँ जा रहा है। जहाँ गैस का सिलेंडर चार सौ रुपये में मिलता था, आज दूने से भी ज़्यादा हो गया है। हर चीज़ का रेट देख लीजिए, तेल देख लीजिए कहाँ पहुँच गया। ठीक है ना, किसान की हर चीज़ें वहीं की वहीं हैं।
कितनी सीट आ रही है योगी जी की ये बताइए?
बीस को भी पार नहीं करेंगे योगी जी इस बार।
बीस को भाई यहाँ तीन सौ के पार कर गए थे पिछली बार भी, तमाम लोग कह रहे थे अब की बार तो वो कह रहे हैं कि भैया पिछली बार से ज्यादा लेकर आएंगे।
मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं ना एसी कमरों में बैठ बैठ के, तो देखें जनता देख रही है कि इन्होंने क्या जनता को दिया है।
बोलेंगे। चलिए ठीक है, आ, आ गया जी, आ गया जी। हाँ क्या लगता है बताइए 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 क्या लग रहा है?
दो हज़ार तेरह में हमारी ट्यूबवेल के बिल जाया करे छः सौ रुपया, आज जा रहे हैं उन्नीस सौ रुपया, और धान बिके हो अड़तालीस सौ रुपया, और अब धान बिक रहा हो चौबीस सौ रुपया। डीएपी को कट्टा आवे छह सौ को, और अब आ रहा हो बारह सौ को, सब डबल है को, और आमद की हाफ कर दियो उल्टो भाई।
डबल हो गया सब,
जो
तो मोदी जी मोदी जी कुछ दिन पहले किसानों से बात कर रहे थे, अभी सुना होगा, कहता भैया हमने आय दुगनी करी है किसानों की।
तो वो वो तो अपनी अपनी कहें, दूसरे कहाँ सुने मोदी जी, वो तो अपनी की है, दूसरे कहाँ सुने भाई। उन्हें अपने अपनी जो कहनी है, हाँ जो कह दे मन की बात, वो अपने मन की है, हमारे मन की कहाँ ले, हमारे मन की ले ना।
बीच बीच में आते तो है टीवी पे, वो भी किसानों से बात करते हैं, कहते हैं किसानों से बात
उनके अलग किसान है, पार्टी के अलग बने हुए हैं, उन्हें किसान बना दें। वो सब अरबपति और खरबपति हैं, वो कोई किसान ना है। हमारी तरह है, अब भी घोरुआ करके आए खेत में, हमें पता हो कितने हुए। पाँच महीना जब मेहनत करेंगे दिन रात, जब तो धान आवे, और बिके कितने दो हज़ार रुपया कुंटल, और लागत आ जाए कि बाईस सौ रुपया कुंटल, अगर ये हिसाब रहे हो तो। डीजल ना दे के इंजन के धान ना लगा सके आदमी, चार बीघे धान ना बो सके इंजन के, नब्बे रुपया लीटर डीजल है, क्या कर ले खेत की जो
तो योगी जी के बताइए, पिछली बार आपने जिता के लेकर आए थे, आपके बार लेकर आने वाले हैं नहीं,
ऐसी कहीं भी ना ढूंढे को ना पा रहे योगी। और अरे उनने कुछ करे ना किसान के नहीं यहाँ तो कल्ला में कहाँ थे।
क्यों ना बाहर? अच्छा विधायक कौन से पार्टी के बताइए आप? यहाँ पर
अब भाजपा के ही है वो तो ना, हमारे यहाँ गांव में तो कोई काम करे ना ना।
काम वाम करा नहीं करा? फिर से आएंगे वोट मांगने के लिए?
अजय गांव में ना घुसन देंगे हम तो।
क्या करने को देंगे?
अरे जब कुछ करे ना तो क्या घुसन दें।
पिछली बार भी तो आप ही नहीं बनाया था।
तो बनायो, अब देख लिए ना पाँच साल, अब तू आगे जा और देखेंगे का है
अच्छा अच्छा, आप किसी और को देखेंगे?
और क्या। अजय बीजेपी का तो मतलब ही ना है।
इतना विरोध।
अरे विरोध क्या भूखे मानने की नौबत आ गई है।
अच्छा, किसानी का जो मुद्दा है, जो बॉर्डर पर किसान बैठे हुए हैं, वो मुद्दा चलेगा किसान इस बार चुनाव?
चलेगा इन्हें माननी पड़ेगी, और ना तो साफ जाएंगे। हाँ माननी पड़ेगी, माननी पड़ेगी।
कानून माननी पड़ेगी।
या चुनाव में रिजल्ट देख लीजिए, फिर आयो तीन साल पीछे जब देख लूँ, जब सापड़ा है जाएगा दिल्ली ते और यूपी ते दोनों ते।
दिल्ली ये कह रहे भैया बीस सीट नहीं आएंगे, आप बताइए।
दोनों थे आएंगे ही ना, बीस इनने कह दई और ये ढूंढते रह जाएंगे।
बीस भी ज्यादा कह दी,
ज्यादा कह दई। हाँ, इनकी ना नहीं ना।
नहीं आनी। आगे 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 भैया, अरे बोलिए बोलिए। हाँ, तो खेत वेत में काम करके आ गए, दूध वूध निकाल लिया सब, काफी इंतजार करवा दिया।
हाँ जी, खेत में काम करके आए। हाँ, दूध निकाल लिए। हाँ, काफ़ी इंतजार कर।
हम दो ढाई घंटे से सोच रहे थे कि भैया आ जाए आ जाए, भैया कहते कि आएंगे आएंगे, कुछ खेत में है, कुछ दूध निकाल रहे हैं। तो ये बताइए कैसा चल रहा है? साढ़े चार साल हो बीत गए, बस छह महीने बाकी है और हैं?
बढ़िया ना चल रहा जी, महंगाई बहुत कर दी इनने, घनी महंगाई कर दी।
महंगाई कर दी। हाँ,
किसान आदमी जीना दुर्लभ है किसान को।
हम्म,
डीजल नब्बे रुपये लीटर, पेट्रोल भी बानवे पचानवे रुपये लीटर, बताओ सब चीज़ डीजल पर निर्भर है, बताओ कैसे गुजारा होगा।
कैसे गुजारा होगा? सही बात है, कैसे गुजारा होगा भैया? आगे आ जाइए, बस खड़े होकर देखेंगे, बातचीत नहीं करेंगे। आइए आगे आ जाइए, आगे आ जाइए। हाँ आगे आइए। क्या नाम है?
अमित।
अमित। क्या लग रहा है क्या होने वाला है उत्तर प्रदेश में? खेला किसके साथ होगा? बंगाल में तो भैया हो गए खेला, उत्तर प्रदेश में किसके साथ करवा रहे हैं आप खेला?
अखिलेश की सरकार बनेगी।
अखिलेश की सरकार बनेगी, सीधा खुला बोल दिया, अखिलेश की सरकार बनेगी।
जी।
योगी जी से क्या नाराजगी है क्या?
नहीं, नाराजगी कोई नहीं है, लेकिन नया चेहरा देखते हैं हर योजना पे।
अच्छा, नया चेहरा देखते हैं, ठीक है।
जी।
तो नया तो ये तो कह रहे भैया खुला सपा की सरकार बनेगी, आप क्या लगता है बताइए?
देखिए, सवाल ये नहीं है कि सपा की बनेगी या कांग्रेस की बनेगी, हम तो बिल्कुल ये कहेंगे कि कांग्रेस की ही सरकार बनेगी। आप आने वाले समय में देखिए, देश में अगर कोई बेहतर व्यवस्था और बेहतर राज कोई दे सकता है तो वो सिर्फ कांग्रेस दे सकती है, बाकी किसी के बस की नहीं है। हर तरह की लूट हर तरह की पार्टी ने जो की है, सिर्फ कांग्रेस ने हमेशा देश की सेवा की है और देश के लिए काम किया है, ठीक है ना।
अच्छा
इनके कुछ लोग हैं जिन्होंने इस तरह के प्रोपेगेंडा चलाए हुए हैं कि बस झूठ बोलो।
अच्छा, ये बताइए कि अभी चुनाव आने वाला है, चुनाव में कुछ उत्तर प्रदेश में अचानक से कुछ ऐसा हो जाए कि भैया अभी बोल दें कि भैया एक बार और वोट डाल ही देते हैं बीजेपी को।
देखिए, ऐसा है, ये संभव है भाजपा के लोगों के लिए, ये कुछ भी खेल सकते हैं।
हाँ,
आपने देखा कि पुलवामा में जिस तरह से कांड हुआ, उसके पहले एयर स्ट्राइक हुआ, तो इनको लगता है कि भी देश को भावनाओं से खेलो, देश को देना कुछ नहीं है, उसकी सिर्फ भावनाओं से खेलो, ठीक है। उस तरह से ये कुछ भी कर सकते हैं, इनके पार्ट पे संभव है। लेकिन फिर भी कुछ हद तक जनता को ये बात समझ में आ गई है, तो इसलिए अब, अब संभव नहीं।
मुझे लग रहा है फिर से कुछ हो सकता है चुनाव से पहले।
देखिए, बिल्कुल लग रहा है ये लोग कुछ ना कुछ प्रोपेगेंडा जरूर करेंगे, बिल्कुल सभी को ये एहसास हो रहा है।
हाँ हाँ, सब हो।
ये है। अभी आपने देखा, देखिए जिला पंचायत के चुनावों में देखा किस तरह से इन्होंने जिला पंचायत के जीते हुए सदस्यों का अपहरण किया। एक पार्टी, एक सत्ताधारी पार्टी किस कदर लोगों को जो है, अ, अतिक्रमण कर रही है, किस तरह से जो है लोगों को हाईजैक करके तुम लोग सत्ता पाना चाहते हैं।
अच्छा ये बताइए कि, अच्छा ये बताइए कि क्या शाम को इसी वक्त सभी किसान फ्री होते हैं?
लगभग सभी लोग अपने खेतों से आते हैं, शाम का टाइम होता है, अपने पशुओं को चारा वारा देने के बाद में लोग शाम को फ्री हो जाते हैं।
अच्छा ये बताइए कि जब किसानों के साथ आप लोग बैठते हैं तो उस समय क्या बात होती है, किस मुद्दे पर बात होती है, क्या लग रहा है कि क्या है नब्ज इस बार उत्तर प्रदेश की?
देखिए, ये रोजाना
सबकी नज़र है, सिर्फ उत्तर प्रदेश की नहीं पूरे देश की नज़र है।
देखिए चौपाल हमेशा लगती आई हैं, गाँवों का कल्चर है, चौपालों पे यही बातें होती हैं। अभी भी वही बात हो रही थी, सिर्फ सरकार की बातें होती हैं। सरकार ने बिजली के बिल इतने बढ़ा दिए, किसान की आमदनी का कोई अता पता नहीं है, किसान के लिए तो इतना दूभर हो गया है जीना, जिस तरह से किसान का आज उत्पीड़न हो रहा है, इतना पहले कभी किसी सरकार में नहीं हुआ, इतना तो अंग्रेजों के ज़माने में भी नहीं हुआ जितना इन लोगों ने इतना भयक्रांत कर रखा है लोगों को। जिस प्रकार इन्होंने लोगों को लूटना जो है, इन्होंने अपना जो धर्म बना लिया है, इस तरह के काम पहले कभी नहीं हुए इतिहास में।
अच्छा, कोरोना काल में उत्तर प्रदेश की सरकार, योगी जी कह रहे थे, एडवर्टाइजमेंट छपाई अखबार में कहा कि भैया हमारे यहाँ सब दुरुस्त है सेवाएं, और जो इस पर आवाज़ उठाएगा उसे खिलाफ मुकदमा कर दी जाएगी। जो इसको लेकर अफवाह फैलाएगा कि भैया ऑक्सीजन नहीं है, मास्क नहीं है, जो भी है, वेंटिलेटर नहीं है, तो मुकदमा कर दी जाएगी। क्या कैसे देखते हैं?
देखो, इन्होंने किया, मैं भी आपके सामने प्रत्यक्ष हूँ, इन्होंने मुकदमे किए और ऐसे बहुत सारे लोगों पर मुकदमे किए जिन्होंने इनकी व्यवस्था पर सवाल उठाए या जिन्होंने इनसे व्यवस्था मांगी, उन पर भी इन्होंने मुकदमे किए। और आपको याद होगा, सिर्फ इतना ही नहीं, जब नमक से रोटी मिड डे मील में खिलाई जा रही थी, जिस पत्रकार ने उस बात को उठाया उस पत्रकार के खिलाफ एफआईआर की और उसको जेल भेज दिया गया। तो एफआईआर इनके लिए एक ऐसा टूल हो गया कि इससे लोगों को डराओ और लोगों के ऊपर मुकदमे कायम करो, उनको जबरन चुप कराओ, उनको जबरन घरों में बिठाओ। इसी प्रकार इन्होंने जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनावों के लिए जिस तरह से इसको इस्तेमाल किया है, बहुत सारे लोगों के लिए वो हुआ। आपने देखा होगा, एक अखबार की कटिंग भी मैं आपको दिखाऊं जिसमें ये लिखा गया कि चुनाव आयोग ने ये कहा कि भाई जिनके खिलाफ आपने एफआईआर की उनको आप अरेस्ट मत करिए चुनाव होने तक। तो जब एक संवैधानिक संस्था इस बात को कह रही है, उसी से अंदाजा आप लगाइए कि किस कदर ये काम हो रहा है।
ठीक है, आखिरी आखिरी सवाल आपसे मैं करना चाहूंगा, क्या लगता है उत्तर प्रदेश में कौन सा मुद्दा चलने वाला है आपकी बात?
अब की बार मुद्दा चलेगा किसान का, जो ज़्यादा परेशान है इस समय किसान, और जो फसल के दाम ठीक नहीं मिल रहे हैं, महंगाई जो बढ़ रही है, जो किसान दबता जा रहा है, ये मुद्दा चलेगा।
अच्छा, एक, एक, एक बात, एक बात, एक बात, एक बात, कई लोगों से ऐसी बात करता हूँ बीजेपी के समर्थक से, तो वो कह रहे हैं कि भैया अगर बीजेपी को वोट नहीं दोगे अब की बार तो फिर राम मंदिर का काम रुक जाएगा। ऐसा
राम मंदिर का रुक जाओ, ऐसे मंदिर घर घर हैं, जैसे मंदिर राम मंदिर है वहाँ अयोध्या में, ऐसे मंदिर घर घर है। लेकिन ये जो आम आदमी है, किसान है, ये परेशान है, यही मुद्दा रहेगा अब की बार चुनाव में।
किसानी का मुद्दा रहेगा।
हाँ।
चलिए, ये जेवर की जनता है, जेवर विधानसभा, लेकिन फिलहाल रात के नौ बज रहे हैं और तमाम लोगों से बातचीत हुई, अलग अलग मुद्दों को लेकर बात कर रहे हैं, लेकिन फिर से चलेंगे एक नई विधानसभा में, वहाँ के तस्वीर दिखाएंगे। लेकिन दिन हो या रात हो, लेकिन सर्वे हमारा लगातार जारी है उत्तर प्रदेश के चार सौ तीन विधानसभा पे। फिलहाल के लिए नमस्कार।